रोजाना ग्यान वर्दक चीज़ों को जानने के लिए आप हमार चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें नमस्कार दोस्तों जै मातादी दोस्तों हिंदु धरम में पूर्णिमा को सबसे महतपून बताया जाता है हर महिने आने वाली पूर्णिमा पर ना सिर्फ लोग व्रत रखती हैं बलकि पूरे विदी विधान से पूजार्चना भी करती हैं चैत्र मास की पूर्णिमा को सबसे महतपून पूर्णिमा माना जाता है इस बार चैतर पूर्णेमा एप्रल महिने की आठ तारीक को पढ़ रही है लेकिन दोस्तों कोरोना वारस के चलते इस पूर्णेमा पर लोग ना किसी पावित्र नदी में सनान करने जा पाएंगे और ना ही किसी मंदर दर्शन के लिए जा पाएंगे इस बार पूर्णेमा पर लोगों को घर पर रहकर ही पूरे विधीविधान से पूजन करना होगा लेकिन दोस्तों इस पूर्णेमा की सबसे खास और महत्पून बात आपको हम बताना चाहेंगे कि इस बार इस पूर्णेमा के दिन हनुमान जैन्ती का परव भी मनाया जाएगा जी हाँ जी हाँ दोस्तों आठ एप्रिल को हनुमान जैन्ती का परव भी मनाया जाएगा इस दिन जहां भक्त हनुमान जी की भक्ती में लीन रहेंगे वहीं आसमान में एक अदबुद नजारा दिखेगा क्योंकि दोस्तों इस दिन सूपर मून नजर आएगा चैतर पुर्णेमा पर दिखने वाला ये चांद आम आकार से बड़ा और ज्यादा चमकीला नजर आएगा माना जा रहा है कि ये साल का सबसे बड़ा और सबसे अधिक चमकीला चांद होगा वहीं दोस्तों एप्रिल में नजर आने वाले इस सूपर मून को पिंक मून भी कहा जा रहा है इस तरह आठ एप्रिल को नजर आने वाले चांद को सूपर पिंक मून का नाम दिया गया है दोस्तों माननेता है कि चैत्रपुर्णिमा की दिन भगवान हनुमान जी का जनम हुआ था इसी वज़े से चैत्रपुर्णिमा का महत्व और भी ज्यादा बढ़ जाता है लोग इस दिन सत्यनाराण की कथा की साथ हनुमान भजन और पोजन भी करती है इस दिन दान पुन्य का भी बेहत ज्यादा मैत्व होता है इसलिए दोस्तों आप इस दिन खास तोर पर गरीब और जरुवत मन लोगों को दान अवश्य करें क्योंकि दोस्तों इस दिन दान करने से उसका फल कई गुना बढ़ जाता है दोस्तों बता दें कि हनुमान जैन्ती और चैत्र पॉर्णिमा के संयोग का लाब कुछ राशी वालों को मिल सकता है और इन राशी वालों और होने वाले लाब के बारे में आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे तो आपसी अनरोध है कि वीडियो को आप बिल्कूल भी मिसना करें और इसे अंत तक जरूर देखें चलिए शुरू करती हैं दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि इन राशी वालों का अब पूरी तरह से भाग्य खुलने वाला है जिससे कि इनके जीवन के सभी दुखों का अब अन्त हो जाएगा दोस्तों इनके जीवन में अब अच्छा समय आने वाला है आप लोगों को अपने कारेशेत्र में अच्छा पद हासिल हो सकता है जिसकी सहेता से आप अपने जीवन में बड़ी से बड़ी कठनाईयों को पार करते हुए आगे बढ़ेंगे इस दोरान आपका मन समाजिक कार्यों में अधिक लगेगा इस महासंयोग के प्रभाव से इनराशी वालों की किस्मत अब खुलने वाली है और इससे आपको लाब ही लाब प्राप्त होने वाला है बता दें कि आपके जीवन में सभी सुक्सुविधाएं आपको हनुमानजी प्राप्त करवाएंगे और आपको किसी भी चीज की कमी बिलकुल भी नहीं होगी इनराशी वालों को आने वाले समय में कई सारी बड़ी खुश खबरियां मिलने वाली है जिससे कि इनके जीवन में खुश्याई खुश्याई इने प्राप्त होंगी इस दोरान जो भी आप से मिले आप उनके साथ विनम्र और सुखत वेवार करें प्रेम संबन्दों के लिए भी यह दिन आपके लिए अच्छा रहेगा आपके जो भी कारी लंबे समय से अटके पड़ी थे वे सब आने वाले दिनों में आसानी से पूरे होते जाएंगे व्यापार के लिए जो भी रास्ते आपके लिए बंद हो चुके थे अब आपके लिए नए रास्ते आने वाले दिनों में खुल जाएंगे आपके मान समान और प्रतिष्ठा में व्रिद्धी होगी जिसके कारण समाज में आपकी प्रशंसा की जाएगी आप लोगों को अपने जीवन में बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है आपको अचानक से भारी धनलाब हो सकता है आप लोग अपने जीवन में तेजी से प्रगती करते हुए आगे बढ़ेंगे आपके कई प्रकार के रोके हुए कार्य भी पूरे होने लगेंगे दोस्तों बता दें कि जिन राशियों की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं वे राशिया हैं मेश राशी, मिथुन राशी, कन्या राशी, धनु राशी, मकर राशी, कुम्ब राशी और तुला राशी दोस्तों आपसी अनरोध है कि आप कमेंट सेक्षिन में सच्छी दिल से जैमाल लक्ष्मी अवश्य लिख दें और वीडियो को लाइक और शेयर आवश्य कर दें